शौरी और उनुकी के कहानी जहां दिल्चस्प मोड लेती हुई नजर आ रही है और उनुकी को कॉलेट से रस्टिगेट कर दिया गया है तो वहीं अब शौरी के सामने आएगा पड़ा सच और शौरी रहां रह जाएगा जिसके बाद वो अनुकी का हाथ थाम कर उसे ओफिस ले जाएगा और यहीं पर शुरू होगा एक बड़ा धमाका जी हाँ शौरी किसी की नहीं सुनेगा और सब का मुबंद करवाकर अनुकी के रस्टिगेशन लिटर को कैंसल करवा देगा जिसके बाद की कहानी काफी ज्यादा मज़दार हो जाएगी क्योंकि अनुकी के मन में फिर एक बार शौरी के लिए रिस्पेक्ट बर जाएगी क्योंकि बीदे कहीं एपिसोट्स में शौर की वज़े से ही कहीं न कहीं अनुकी बच्चते हुए नज़र आ रही है देखना हो का काफी ज्यादा मज़दार कि क्या कुछ वोने वाला है आगे की कहानी में